जय हिंद दोस्तों, हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो का टॉपिक है कि उत्तर प्रदेश में पीसीएस एग्ज़ाम क्वालिफाई करने वालों की जो ट्रेनिंग है वो कहाँ होती है, किस प्रकार से होती है, वहाँ के डेली रूटीन किस टाइप का होता है, मतलब किस टाइप से समय डिवाइड होता है, जहाँ पर सभी पीसीएस ऑफिसर अपने डेली रूटीन के हिसाब से वहाँ का जो टाइमिंग है मैनेज करते हैं, वहाँ कौन-कौन से जो ट्रेनिंग है वो दी जाती है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी। जानकारी से रिलेटेड ऐसी वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब बात करते हैं हम अपने टॉपिक के बारे में। जब आप UPPCS एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको जो ट्रेनिंग सेंटर में जाने के लिए कॉल लेटर है वो लगभग तीन महीने के अंदर मिलता है। इसके बाद उसमें आपका एड्रेस लिखा हुआ होगा, उसके साथ आपको क्या-क्या लेके जाना है ये सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई होगी, आपका नाम भी लिखा हुआ होगा, तो आपको उसी एड्रेस में टाइम के अकॉर्डिंग पहुंचना है। यहाँ पर मैं बता दूं कि आपके उत्तर प्रदेश के जो ट्रेनिंग एकेडमी का नाम है, SDM training academy का नाम है Uttar Pradesh academy of administration and management, जो कि स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा। इसके साथ इसका एड्रेस भी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। कई सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि आखिर इसका लोकेशन क्या है, तो मैं इसलिए स्क्रीन पे आपको दिखा दे रही हूँ। जैसे ही आप Uttar Pradesh administrative training academy में आप पहुँचेंगे तो वहाँ आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी होगी, क्योंकि वहाँ तक पहुँचना हर किसी की बात नहीं है, वरना उत्तर प्रदेश की जनसंख्या आप कितने हैं वो तो आप जानते ही हैं, लेकिन देखते होंगे कि वहाँ गिने चुने लोग ही पहुँचते हैं। तो जैसे ही आप Uttar Pradesh administrative training academy के अंदर जाएंगे, आपको सबसे पहले वहाँ का प्रबंधक से जो होगा, जो वहाँ की देखरेख करता है कि और सारे जो कैंडिडेट्स हैं उनके रूम अलॉट करने वाले वो सभी वहाँ पर होते हैं, उनसे आपको मुलाकात करनी है, वो आपका इंतज़ार कर रहे होते हैं। फिर उसके बाद आपको वहाँ के जो रूम अलॉटमेंट की जो विधि होती है वो बताएं, मतलब प्रोसेस प्रोसेस ये होता है कि आपको रूम अलॉटमेंट के जो दो प्रोसेस होते हैं, दो प्रोसेस में ये पहला प्रोसेस होता है कि आपको अकेले रूम में रहना होगा, या दूसरा प्रोसेस होता है कि आप किसी दूसरे इंसान के साथ रहें, मतलब कि रूम शेयर करें। लेकिन यहाँ पर मैं बता दूँ कि अगर आप सिंगल रहना पसंद करेंगे तो आपको एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेनिंग एकेडमी में ट्रेनिंग के दौरान जितने जो वेतन है मिलता है उस वेतन का कुछ हिस्सा ज़्यादा काटा जाएगा। वहीं पर अगर आप अपना रूम शेयर करते हैं तो आपके जो वेतन है उसमें से कुछ कम चीज़ें ही उसकी कम फीस कटेगी। तो यहाँ पर इन दोनों का अंतर ये हो जाता है। अब इसके बाद आपको रूम अलॉटमेंट तो हो गया। रूम अलॉटमेंट के बाद अब आपको लगभग शाम तक होने तक सभी कैंडिडेट्स को एक रूम में बुलाया जाता है। रूम में बुलाने के बाद आपको एक दूसरे से मुलाकात करवाई जाएगी, एक दूसरे से बात करने के लिए नाम और पहचान बाकी सारी चीज़ें होंगी। उस दिन इतना ही होगा, अपना खाना पीना के बाद आराम करने। लेकिन हाँ, उससे पहले ये भी बता दिया जाता है कि आपको नेक्स्ट डे से आपकी रूटीन क्या होगी। यहाँ पर उनको रूटीन में बताया जाता है कि सबसे पहले उनकी जो टाइमिंग होगी सुबह उठने की वो होगी पाँच बजे के। आप उससे पहले उठना चाहते हैं तो उठ सकते हैं, लेकिन फाइनली पाँच बजे आपको उठना है, क्योंकि पाँच बजे उठने के बाद सभी एडमिनिस्ट्रेटिव जितने ऑफिसर्स होते हैं वो पाँच बजे उठते हैं। उठने के बाद उनके जो अपने रूटीन के अकॉर्डिंग अपना फ्रेश होने के बाद वहाँ पर योगा करने के लिए बुलाया जाएगा, एक्सरसाइज होगा और उसके बाद नाश्ता के बाद क्लासरूम में भेजा जाता है। आप अपने क्लासरूम में जाएं। क्लासरूम लगभग फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स के होते हैं, जिनमें आपको कई सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे। ये सब्जेक्ट्स अलग-अलग सेमेस्टर वाइज डिवाइड होते हैं। ये सेमेस्टर लगभग चार सेमेस्टर में डिवाइड होते हैं, कहीं-कहीं पर तीन चार से अलग ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन सामान्य रूप से चार सेमेस्टर में डिवाइड होते हैं। चार सेमेस्टर में पहले सेमेस्टर में ऐसा होता है कि आपको चार पांच सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ाया जाएगा। उस चार पांच सब्जेक्ट में आपको यातायात प्रबंधन नियम, फिर उसके बाद आपको ये भी सिखाया जाएगा कि आपका जो विधि है, लॉ है, फिर उसके बाद एक्ट है, सीआरपीसी है, आईपीसी है, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। इसके बाद आपको आधे घंटे के लिए रेस्ट करने दिया जाएगा, जिसमें आपका लंच टाइम भी होगा। उसके बाद आपकी जो टाइमिंग होती है वो फिजिकल टाइम होता है, जिसमें आपको कई सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। फिजिकल के ट्रेनिंग के बाद, मतलब फिजिकल ट्रेनिंग में आप जानना चाहेंगे कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं। फिजिकल ट्रेनिंग में जैसे कि स्विमिंग को लेकर के है, दौड़ना, भागना, ये सारी चीज़ें उसी पे होती है। इसके बाद आपको फिर शाम का समय होगा, जिसमें खेल के लिए नियम होता है कि वहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन में खेल होता है। उस खेल में से आपको लगभग पाँच गेम खेलना ही होगा, मतलब पाँच गेम में पार्टिसिपेट करना ही होगा। वो आपकी बॉडी फिटनेस के लिए भी होता है और भी कई सारी चीज़ें वहाँ की रूल्स हैं। आप पाँच गेम अपने पसंद के अनुसार खेलें, लेकिन इस गेम का एक रूल होता है कि आप एक निश्चित समय तक खेलेंगे। खेलने के बाद इसमें कंपटीशन होता है, तो आपको उस कंपटीशन में भाग लेना होगा और जो विनर होता है उसको, आ, जो विजेता होते हैं, तो जाहिर सी बात है गिफ्ट तो देना ही बनता ही है, तो विनर को उसके अकॉर्डिंग गिफ्ट भी दिया जाता है, जीतने के लिए पुरस्कृत किया जाता है। और इसके बाद शाम का डिनर होता है। ये तो हो गया डेली का रूटीन का। अब मैं बता दूं आपको कि बीच-बीच में कई सारे त्यौहार आते हैं। इन त्यौहार का मनाने का जो प्रोसेस होता है वहाँ भी वैसे ही होता है जैसा आपका घर में होता है, बस फंग वहाँ पर फैमिली हो, होती है घर में, और यहाँ पर फैमिली के बजाय आपके साथी होंगे, मतलब कि आपके दोस्त होंगे जो आपके साथ ट्रेनिंग कर रहे होते हैं। फिर इसके बाद ये तो हो गया वहाँ के कि आपको जितने त्यौहार हैं वो वहीं पर मनाने हैं। फिर उसके बाद होता है कि वहाँ पर कितने भी एनुअल फंक्शन होते हैं, उन एनुअल फंक्शन में डांस, संगीत, ये सारी चीज़ें होती हैं, नाटक होता है, तो आप उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। इसके बाद शनिवार का दिन होता है, उस दिन आपकी पढ़ाई मतलब हाफ डे होता है। हाफ डे के बाद आपको जो मुलाकात है, आपकी मुलाकात है कई सारे उच्च अधिकारियों से कराई जाएगी। वो अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करते हैं, तो आपको वहाँ पर कई सारे बड़े-बड़े ऑफिसर से मिलने का मौका मिलेगा। ये तो रहा मिलने का मौका। और रविवार के दिन छुट्टी का होता है, जहां आप इंस्टीट्यूट में ही रह करके आप अपनी इच्छा अनुसार बाहर जा सकते हैं और एक टाइम के अंदर अंदर आ भी सकते हैं।
अब इसके बाद मैं बता दूं कि वहां पर आप देखते होंगे कि राज्य में घूमने के लिए कि आप राज्य को जानेंगे कैसे, इसके लिए आपका स्टेट दर्शन होता है। स्टेट दर्शन एक हफ्ते का होता है जिसमें आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, अलग-अलग क्षेत्र में घूमने जाने मिलेगा, आपको लेके जाया जाएगा, अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड होते हैं और इन ग्रुप्स को अलग-अलग क्षेत्र दे दिया जाता है किस एरिया में आपको घूमने जाना है और वहाँ की चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी, दिखाई जाएंगी कि आपको कैसे जब आप ड्यूटी पे होंगे तो कैसे सारी सिचुएशन को हैंडल करना है, पहले देख लें। फिर इसके बाद आपका स्टेट दर्शन सात दिन का हो गया और इसके बाद कैंपस होता है, आपका अलग-अलग कैंपस पाँच छः दिन का कैंपस किया जाएगा। और जैसे ही आपकी ये सारी ट्रेनिंग पूरी हो जाती है, मतलब कि एक ट्रेनिंग एकेडमी में जो ट्रेनिंग होती है पूरे होने के बाद आपको अलग-अलग क्षेत्र में आपके को किसी डिस्ट्रिक्ट में ये SDM के तौर पे, फिर उसके बाद तहसीलदार के तौर पे दो से तीन दिन, चार दिन या एक हफ्ते, डेढ़ हफ्ते के लिए नियुक्त किया जाता है। आपकी कोर्ट ट्रेनिंग भी होगी। जब आपकी ये सारी ट्रेनिंग पूरी हो जाती है, फील्ड ट्रेनिंग पूरी हो जाती है, तो आपको इंस्टीट्यूट में भेजा जाता है, वहाँ आपका एग्ज़ाम होता है। उस एग्ज़ाम में आप अगर क्वालिफाई होते हैं तभी जा कर के आपको फिर फाइनली नियुक्त किया जाता है किसी क्षेत्र में या किसी विभाग में बाकायदे ऑफिसर्स के, पीसीएस ऑफिसर के तौर पे। यहाँ पर मैं बता दूं कि जब आप फील्ड ट्रेनिंग पे होते हैं तो किसी बड़े ऊंचे अधिकारी के नीचे काम कर रहे होते हैं, उनके अधीन काम कर रहे होते हैं, इसलिए आप जो भी काम कर रहे होते हैं उस काम की रिपोर्ट, मतलब वो बड़े अधिकारी रिपोर्ट बनाते हैं और वो रिपोर्ट आपके इंस्टीट्यूट में भेजते हैं कि आप कैसे काम किए हुए हैं, तभी जा कर के आपको नंबर मिलता है और आपके जो काम का एक्सपीरियंस जान पाते हैं, वरना आपको फिर से ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा अगर आप उस एग्ज़ाम में पास नहीं होते हैं और अगर रिपोर्ट इस तरीके की चीज़ें आती हैं। तो दोस्तों यह रही Uttar Pradesh administrative training academy के बारे में, जहां आप पीसीएस ऑफिसर की तरह जाएंगे और वहां विभिन्न तरीकों की ट्रेनिंग होगी। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं वीडियो के माध्यम से आपके हर क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश करूंगी। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार के नॉलेज से रिलेटेड वीडियो मैं हमेशा अपलोड करती हूँ।